अधिकांश लोग जो इस पृथ्वी पर भूत प्रेत तंत्र मंत्र से ग्रस्त महसूस करते हैं अपने को, उनमें से 99 95% भूत प्रेत नहीं है, वह सिर्फ नकारात्मकता है जो मानसिक तल पर बहुत गहरे में अवचेतन तल पर पहुंच गई है और उससे मुक्ति पाने की औषधि वैज्ञानिक औषधि है, परम वैज्ञानिक औषधि। उस औषधि का नाम है ध्यान, ध्यान, ध्यान। आधुनिक जीवन शैली की जितनी बीमारियां हो रही हैं आजकल, तनाव, एंजाइटी, डिप्रेशन, इंसोम्निया, फिर उसके, उसका बाई प्रोडक्ट हार्ट अटैक हो रहा है, ये सारी चीजें केवल जो अवचेतन मन पे गहरे में जो निगेटिविटी, नकारात्मकताएं भरी पड़ी हैं, वो इसका कारण है। आपके भीतर जो नकारात्मक शक्तियां हैं, काम, क्रोध, लोभ, घृणा, ईर्ष्या, शत्रुता, ईगो, ये 24 घंटे की जो झंझट आपके घर में, हर घर में उपद्रव है, हर घर में अशांति है। लोग कहते हैं ये कैसे खत्म होगा, विश्व शांति कैसे पैदा होगी, रूस, यूक्रेन और फिलिस्तीन और इजराइल, ईरान, ये सब युद्ध कब खत्म होंगे? ये युद्ध तब तक नहीं खत्म होंगे जब तक मनुष्य के भीतर ये नकारात्मकता का जहर भरा हुआ है। जब तक आदमी के घरों में शांति नहीं होगी, जब तक पति पत्नी के जीवन में शांति नहीं हो, हर पति पत्नी लड़ रहे हैं, बच्चे माँ बाप से लड़ रहे हैं, घर में ही महाभारत है, घर में ही रूस यूक्रेन का युद्ध है। जब तक घर के युद्ध को नहीं खत्म किया जा सकता तब तक विश्व युद्ध को भी नहीं खत्म किया जा सकता। इस भीतर के युद्ध को खत्म करना जरूरी है। ये नकारात्मक शक्तियां जो भीतर हैं, आज प्रेम, करुणा, मैत्री, ये सब चीजें उपदेश देने से नहीं पैदा होंगी। इनको पैदा करने के लिए सिर्फ ध्यान ही एकमात्र औषधि है। और परम आनंद को उपलब्ध करने वाली सच्ची धार्मिकता कैसे पैदा होगी, ये भी बड़ा महत्वपूर्ण प्रश्न है। और मैं आपसे कहना चाहता हूं बड़ी महत्वपूर्ण बात, आपकी जीवन ऊर्जा आपके काम केंद्र के आसपास कुंडलिनी शक्ति के रूप में स्थित है। हम सभ्यता के नाम पर कितना भी पाखंड करें, लेकिन यह जीवन ऊर्जा काम केंद्र के पास हर व्यक्ति के शरीर में स्थित है। और यही कारण है कि हम पाखंड कुछ भी करते रहे, दिखाते कुछ भी रहे, लेकिन आदमी का जीवन काम केंद्र के आसपास ही घूमता रहता है।
24 घंटे व्यक्ति उसी के इर्द गिर्द घूमता रहता है। एक ही ऊर्जा है आदमी के जीवन के भीतर, उसे कोई नाम दे, चाहे उसे काम ऊर्जा कहे, चाहे उसे राम की ऊर्जा कहें, चाहे उसे परमात्मा की ऊर्जा कहें, चाहे उसे आत्मा कहें, शक्ति एक ही है। वही जीवन ऊर्जा जो काम केंद्र के पास कुंडलिनी ऊर्जा के रूप में है, वो जब नीचे की तरफ प्रवाहित होती है तो काम वासना बन जाती है। वही ऊर्जा जब काम केंद्र से ऊपर की तरफ प्रवाहित होती है तो आत्म साक्षात्कार का माध्यम बन जाती है। जिन्होंने कहा कि भगवत प्राप्ति चाहिए, तो भगवत प्राप्ति का अर्थ है कि जीवन ऊर्जा काम केंद्र से ऊपर की तरफ प्रवाहित हो सके और सहस्रार की ओर जा सके। जब काम ऊर्जा नीचे की तरफ प्रवाहित होती है तो किसी दूसरे को आधार बनाना पड़ता है। जब काम ऊर्जा काम केंद्र से ऊपर की तरफ प्रवाहित होती है तो स्वयं को आधार बनना पड़ता है। जब जीवन ऊर्जा काम केंद्र से नीचे की तरफ प्रवाहित होती है तो दूसरे व्यक्ति को जन्म देती है, संतान उत्पत्ति का कारण बनती है। और वही ऊर्जा जब ऊपर की तरफ प्रवाहित होती है तो स्वयं को नया जन्म देती है, द्विज बनाती है सच्चे अर्थों में। जब नीचे की तरफ प्रवाहित होती है तो जन्नेंद्रिय के माध्यम से प्रकृति में विलीन हो जाती है, और जब ऊपर की तरफ प्रवाहित होती है तो सहस्रार के माध्यम से परमात्मा को प्रकट कर देती है। यानी काम केंद्र से प्रवाहित होना हमारी ऊर्जा का, ये हमारी वर्तमान स्थिति है, और सहस्रार से प्रवाहित करना ये हमारी संभावना है। It is our potential that we can ensure the movement and flow of our life energy from the Muladhara up to the Sahasrara. ये हमारी संभावना है। अब प्रश्न उठता है, शक्ति एक ही है, सिर्फ दिशा बदल जाती है, और दिशा बदलने का एक ही उपाय है। उस उपाय का नाम है ध्यान के माध्यम से विचार शून्यता की अवस्था को उपलब्ध होना।